है ना? आ, ये इस क्वेश्चन में अपन को वही स्टेट डायग्राम state table बनाना थी और इसमें आपको जे ए के ए की वैल्यूज दी हुई हैं इनपुट इक्वेशन दी हुई हैं कि जो फ्लिप फ्लॉप आप डिजाइन करोगे उसके इनपुट में आप क्या रखोगे। आउटपुट भी दिया हुआ है सेपरेट। यहाँ से आपको बनाना होगा नेक्स्ट स्टेट इक्वेशन इस इनपुट इक्वेशन की यू, का यूज करके। तो जो फ्लिप फ्लॉप आपके दो फ्लिप फ्लॉप हैं यहाँ पे ए एंड बी, वो दोनों फ्लिप फ्लॉप की नेक्स्ट स्टेट इक्वेशन क्या होगी? ए प्लस की होगी J A A dash plus K A dash Q, मतलब J A dash J Q dash plus K dash Q, ये इसकी बेसिक इक्वेशन है। क्यू यहाँ पे ए है और जे ए के ए उसका नेम है फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप का। अब जे ए की वैल्यू आपको यहाँ से उठानी पड़ेगी, this is J and this is K A, तो जे ए और के ए की जगह आप यहाँ पे ये वैल्यूज रख दो और ए डैश और ए एज इट इज। अब आप इस बुलियन एक्सप्रेशन को सॉल्व कर लो सिंपल अपने वे में, ठीक है। सॉल्व करने के बाद इस तरह से ये एक इक्वेशन आ जाएगी, ये सारे मिन टर्म्स आ जाएँगे इसके, जो कि हम यूज करेंगे के मैप बनाने में, ठीक है। यहाँ तक। नाउ नेक्स्ट है इसमें बी प्लस, तो बी प्लस की इक्वेशन भी सेम होगी, J B dash plus K dash B, मतलब J B B dash plus K B dash B, तो बी डैश एंड बी तो एज इट इज रहेगा, और जे बी दिया हुआ है ए डैश एक्स और के बी डैश दिया है A plus X Y dash into whole dash, मतलब complement of A plus X Y bar. तो इसको भी एज इट इज अपन सॉल्व करेंगे तो फाइनली अपने को मिलेगा बी प्लस, मतलब next state for second flip flop is A A dash B dash X plus A dash B X dash plus A dash B Y, ठीक है। तो अपने पास ए डैश और B, A plus and B plus next state equation मिल गई फ्लिप फ्लॉप की, और नेक्स्ट स्टेट इक्वेशन के बाद हम बनाते हैं के मैप, ठीक है। ठीक है, के मैप के पहले मैंने तो यहाँ सर्किट बना लिया है, क्योंकि आपके पास ए डैश बी डैश के इनपुट इक्वेशन थी यहाँ पे इस वाले फिगर में, तो इसको देख के अगर सर्किट डायग्राम बनाने को आया तो ए बी ये सारा इसको देख के आप डायरेक्टली बना सकते हो ये वाला सर्किट।
ठीक है ना? ये सिंक्रोनस सीक्वेंशियल सर्किट बना लिया हमने दो फ्लिप फ्लॉप लिए हैं जे ए के ए और जे ए में B X plus B dash Y dash ये दो इनपुट गए जे ए के लिए। ये के ए क्या दिया हुआ है? B dash X Y dash output निकला ए जे बी में आप जब देखोगे बी वाला जो फ्लिप फ्लॉप है, उसमें, इसमें आप चाहें तो ना ये सर्किट में एक चीज और नोट कर सकते हैं। यहाँ पे आप मेंशन कर लो ए यहाँ पे आप मेंशन करो बी ठीक है? तो ये फ्लिप फ्लॉप की नेमिंग हो जाती है ए में जे ए के और बी में जे बी की बी ठीक है ना? इस तरह से ये दोनों फ्लिप फ्लॉप की नेमिंग हो गई और इसके अकॉर्डिंगली जो भी इनपुट इक्वेशन है वो आप ऐसे बना सकते हैं। एंड बीच में आपको यहाँ पे सिंक्रोनस फ्लिप फ्लॉप है मतलब क्लॉक पल्स दोनों में पैरेलल दी हुई है। ये जो एरो लगाया है अपन ने, ये क्लॉक पल्स के लिए लगाया है, ठीक है? इसके बाद ये है साइड में जो राइट साइड में आप सर्किट देख रहे हो, ये आउटपुट का है। और आउटपुट का सर्किट एक मिनट बेटा वेट तो ये दोनों सर्किट हो गए। Z की इक्वेशन आपको डायरेक्टली गिवन है। इस क्वेश्चन में आप देख सकते हो आउटपुट की इक्वेशन जो Z है आपका A X dash Y dash plus B X dash Y dash this is Z तो Z आप यहाँ पे डायरेक्टली आउटपुट लिख सकते हैं। Z मतलब A X dash Y dash AND gate और B X dash Y dash AND gate तो दोनों को और गेट के थ्रू इससे निकाल जी।
सर सर ये जो बी वाले के लिए हमने डायग्राम बनाया है उसमें केबी की वैल्यू में A plus X Y dash है या सिर्फ एक्स वाई है?
बी वाले में
यस सर
के बी की वैल्यू में एक तो ए गया डायरेक्ट और एक जगह जा रहा है ए एक्स वाई डैश ये है।
सर वो एक्स वाई था ना?
एक मिनट देख लेते हैं ना के बी की वैल्यू क्या है? ए प्लस एक्स वाई हाँ ठीक है। ठीक है तो यहाँ पे ये हटा देना, है ना, ये वाई डैश नहीं होगा, एक्स एंड वाई रहेगा बस, ठीक है ना।
सर जेड वाली टर्म को सॉल्व नहीं करना डायरेक्ट सर्किट डायग्राम बनाना है।
हाँ सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है, डायरेक्ट दिया हुआ है। वैसे भी वो कॉम्बिनेशनल सर्किट है तो नेक्स्ट स्टेट हो ही नहीं सकती उसकी।
ओके।
आपका जो सीक्वेंशियल है उसी में ही अपन चेक कर सकते हैं सर्किट नेक्स्ट, है ना। इसीलिए अपन कॉम्बिनेशनल सर्किट में कुछ नहीं करते, जो दिया होता है एज इट इज रखते हैं।
क्लियर है?
Okay yes sir.
हाँ अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अपना काम बचा है इसके बाद के मैप का। तो देखिए के मैप कैसे बनाया है अपन ने। अब देखो अपने पास दो फ्लिप फ्लॉप हैं, ए और बी, तो दो इनपुट, तो एक्सटर्नल इनपुट ए बी जो है प्रेजेंट स्टेट नेक्स्ट स्टेट, तो ये सीक्वेंशियल वाले ये इनपुट हो गए। अब इसके बाद एक्स और वाई दो आउटपुट भी हैं, दो एक्सटर्नल इनपुट भी हैं अपने पास, मतलब चार इनपुट कॉम्बिनेशन हो गए A B and X Y. अब इसके लिए अपन को के मैप किस किस का बनाना है, ए प्लस का, ए टी प्लस वन का, बी टी प्लस वन या बी प्लस का, और एक बनाना है आउटपुट का जेड का, ठीक है। तो ये जो के मैप है A plus B plus and Z, इसका हम बनाते हैं। अब आप लोगों ने अगर प्रैक्टिस करी है तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको क्या है कि या तो ऐसे बना लो या फिर आप यहाँ पे ना मिन टर्म्स के फॉर्म में लिखो। जैसे हमने लिखा है A B zero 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 one one zero या वन वन और वन जीरो, तो यहाँ पे आप इसमें लिखो A bar B bar A bar B A B A B bar. ये थोड़ा इनवर्स कर लेना इसको, ये ऑर्डर चेंज हो गया, ये यहाँ सही है। X bar by X bar Y bar X bar Y X Y X Y bar. तो ये के मैप के लिए तो अच्छी खासी प्रैक्टिस होगी आप लोगों की। एक सिंपल सा बता देता हूँ, सपोज ए प्लस निकाला आपने, तो यहाँ पे देखिए ए बार बी एक्स, मतलब ए बार बी एक्स वाले को वन करना है आपको। तो ए बार कहाँ कहाँ है, यहाँ ये फर्स्ट टू जो दिख रहे हैं ना कॉलम वन और टू, यहाँ ए बार दोनों जगह जीरो है, ए बार एक्स वाई है ना, तो यहाँ इन दोनों जगह पे A bar X Y bar, तो एक्स वाई बार मतलब एक्स वन और वाई जीरो, ये देखना है अपन को। तो ए दोनों में जीरो है और एक्स वाई बार यहाँ जीरो वन है, ये वाला कॉम्बिनेशन, तो ये दोनों जगह आप वन वन लिख दोगे। In the same way K map आप बना लोगे, और ये के मैप जब बन जाएगा तो इसको एज it is उठा के आपको स्टेट डायग्राम या state table में मर्ज करना है। आप लोगों से के मैप बना कि नहीं इसका,
Yes sir.
है ना? तो ये ना के मैप को उठा के आपको जब state table बनाओगे, क्योंकि वो मैंने नहीं बनाई है, वो मैंने इंटेंशनली मैंने सोचा था कि वो आप लोग बनाएँगे। तो ये <clears throat> ये इस तरह से आप state table जब बनाओगे तो ए बी लिखोगे प्रेजेंट स्टेट में, और एक्स वाई के चार कॉलम बनाओगे जिसमें लिखोगे चारों कंडीशन, और उसमें उन कंडीशन के according A plus B plus चारों में आएँगे। और उन चारों में जैसे ए प्लस लिखा ए बी का, जब एक्स जीरो जीरो है तो ये चारों कॉलम एज it is लिख देना। जब ये कॉम्बिनेशन आएगा तो ए के लिए ये कॉलम हो जाएँगे ए <clears throat> चार कॉलम, और उसके साथ फिर बी प्लस के लिए ये वाले कॉलम हो जाएँगे। तो इस तरह से आपकी state table बन जाएगी और उससे आप स्टेट ग्राफ बना सकते हो, ठीक है। और जो आपका जो जेड आउटपुट है, जेड आउटपुट में आप देख लो, ये तीन जगह वन हो रहा है तो बाकी जगह ज़ीरो कर दो। <clears throat> और इसके लिए कोई स्टेट ग्राफ नहीं बनता है आउटपुट के लिए, क्योंकि इसमें कोई प्रेजेंट स्टेट नेक्स्ट स्टेट वाला कंसेप्ट नहीं होता। ये सीधे सीधे आउटपुट होता है मतलब एक इनपुट दिया और एक आउटपुट आपको मिलेगा according to the combinational logic block. यहाँ पे कोई फ्लिप फ्लॉप या मेमोरी एलिमेंट यूज़ नहीं होता है, इसलिए जेड के लिए हम लोग वर्कआउट नहीं करते अपने क्वेश्चन में। सीधे जो इक्वेशन है उसके के मैप बनाएँगे और उसके अकॉर्डिंगली सर्किट बना देंगे, या सर्किट होगा तो उसका जस्ट इनवर्स में के मैप बनाएँगे, ठीक है ना। तो अभी अपन ने देखा कि ये जितने भी जो सर्किट्स अपने हैं, अपन लोगों ने देखो जो हमने क्वेश्चन नंबर वन से जब स्टार्ट किया था तो वहाँ पे ये लिखा था कि अगर हमें स्टेट डायग्राम दिया होगा तो हम उससे ट्रांजिशन टेबल बनाएँगे, फिर उससे के मैप बनाएँगे, फिर उससे उसकी नेक्स्ट स्टेट इक्वेशन का पता चल जाएगा और उससे फिर उसकी इनपुट इक्वेशन निकालेंगे और इनपुट इक्वेशन निकालने के बाद वो सर्किट डायग्राम बन जाएगा। इसी ऑर्डर को अगर आप याद रखो तो इसको रिवर्स जब कर दोगे, जब आपको सर्किट डायग्राम दिया हो और आपको स्टेट ग्राफ तक जाना है, तो आप सर्किट डायग्राम में इनपुट इक्वेशन देखोगे, उसकी नेक्स्ट स्टेट इक्वेशन निकालोगे, फिर उससे उसकी नेक्स्ट स्टेट से उसका उसके बाद उसका के मैप बनाओगे, के मैप से उसका state diagram, state table बनाओगे, फिर उसका स्टेट डायग्राम बनाओगे। तो आपको कोई भी एक ऑर्डर याद रखना है, फिर ये देखना है कि हमें टॉप मोस्ट एंड पे जो वैल्यू है वो दी हुई है या बॉटम पे। अगर आपको स्टेट डायग्राम दिया है तो सर्किट तक आपको रिवर्स ऑर्डर में जाना है, और अगर आपको कोई लॉजिक सर्किट दे रखा है तो आपको स्टेट डायग्राम तक उसके अपोजिट ऑर्डर में जाना है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि कोई नई चीज है इसमें, ऑर्डर बस याद रखना है और उसी के अकॉर्डिंग आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है, आपका हो जाएगा क्वेश्चन सॉल्व। क्लियर है यहाँ तक? या कितनी बार ये वन होगा? तो वर्बल डिस्क्रिप्शन में आपको एक सीक्वेंस डिटेक्टर की तरह कोई डिजिटल लॉजिक क्रिएट करना है। इसमें आपको एक सीक्वेंस दी होगी कि design a logic which gives one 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 या वन वन ज़ीरो वन, इस तरह का कुछ एक इनपुट आपको दे, दे रखा होगा, वो सीक्वेंस आपको बनाना होगा, ठीक है। अब इसमें क्या है कि इस सीक्वेंस को बनाने के लिए आपके पास कुछ कुछ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है, उसके थ्रू आप उसको लॉजिक लेवल तक लेके जाओगे। और ये दोनों ही काम करने में हमारे पास दो तरह की मशीन्स यूज होती हैं, Mealy machine and Moore machine. ये मीले एंड मूरे मशीन का कंसेप्ट जो है वो केवल आउटपुट वाले टर्म पे चेंज होता है, बाकी कोई चेंज नहीं है। बहुत सिंपल है दोनों, एक ही जैसे ऑलमोस्ट एक जैसे कंसेप्ट है दोनों में, डिजाइनिंग के कंसेप्ट सेम है। तो अब हम देखते हैं वर्बल डिस्क्रिप्शन में क्या-क्या होता है, ये आप चाहें तो नोट डाउन कर लेना।
वर्बल डिस्क्रिप्शन में जो पहला पॉइंट होता है वो होता है realise a flow table और state table from the verbal description. तो सबसे पहले हम एक state table बनाने के पहले एक फ्लो टेबल होती है उसमें। फ्लो टेबल का मतलब ये होता है आपको फ्लो उससे पता चलता है कि इनपुट में, जैसे मैंने आपको एक फ्लो टेबल दे दी तो वो रीड अगर करना आ गई तो आप ये बता दोगे कि क्वेश्चन क्या है, कौन सी सीक्वेंस दी हुई है हमें जो हमें बनाना है। तो उसमें आपके पास क्या रहेगा, आपको रहेगा वन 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 या वन वन जीरो वन, इस तरह से कोई भी एक सीक्वेंस होगी। अगर वो सीक्वेंस आप उस फ्लो टेबल में बना गए तो मतलब आप state table भी बना सकते हो, then state diagram भी बना सकते हो। बस इसमें ये तीन चीजें करनी है। पिछला जो टॉपिक था हमारा जिसमें अपन को के मैप बना के, बुलियन एक्सप्रेशन निकाल के, सर्किट डायग्राम बना के सॉल्व करना था, उतना काम इसमें नहीं करना। इसमें डायरेक्ट फ्लो टेबल बनानी है, उससे state table बनानी है, उससे स्टेट डायग्राम बनाना है, that's it. ये तीन चीजें करना है। और ये बनाने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप उसको के मैप मीले मशीन यूज करोगे या मूरे मशीन यूज करोगे। जो भी मशीन आएगी अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस आपको मिल जाएँगे कि आपको बताया जाएगा कि क्या कौन सी मशीन कब यूज करना है, ठीक है, वो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होगा। सेकंड पॉइंट है इसका, सबसे पहले आपने फ्लो टेबल बना ली, जो भी वर्बल डिस्क्रिप्शन आपको दिया हुआ है उसके अकॉर्डिंग। सेकंड पॉइंट है आपका reduce the number of states if necessary, minimization of state table. तो सेकंड में क्या है, reduce the number of state. अब क्या होता है, फॉर एग्जांपल आपके पास पाँच स्टेट हैं, मतलब पाँच रो हैं किसी क्वेश्चन में। अब एक रो ऐसी है जैसे ए और बी दो स्टेट में लेता हूँ और एक्स इनपुट लेता हूँ जीरो फॉर एग्जाम्पल। तो एक्स जब जीरो है और मैं स्टेट ए पर हूँ तो मैं ए से बी पे मूव कर रहा हूँ, और जब एक्स इक्वल टू वन हो गया तो मैं ए से सी पर मूव कर रहा हूँ, ठीक है। सेम कंडीशन बी के साथ भी है कि बी में जब मैं स्टेट बी पर हूँ और जब इनपुट मुझे जीरो मिला तो मैंने बी पे मूव किया, और अगर वन मिला तो मैंने सी पर मूव किया। तो ये दोनों स्टेट ऐसी हैं जो सेम तरह के नेक्स्ट लेवल पे ले जा रही हैं स्टेट्स को। तो इसका मतलब हम इन दोनों की जगह केवल एक स्टेट यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये unnecessary number of row increase कर रही हैं या सर्किटरी डिजाइन कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा रही हैं। तो हमारा पहला काम है कि हम फ्लो टेबल बनाएँ। दूसरा काम है कि नंबर ऑफ स्टेट्स को अगर वो रिड्यूस हो रही हैं, कॉमन आउटपुट या कॉमन नेक्स्ट स्टेट्स हैं उसकी, तो हम उसको रिड्यूस कर सकते हैं। ये जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब हम देखेंगे कि कैसे स्टेट रिडक्शन करते हैं, मिनिमाइजेशन ऑफ state table कैसे होता है, ठीक है। दो काम हो गए, फ्लो टेबल बन गई, उसके बाद उससे state table बन गई। उसके बाद उस state table में अगर कोई रिडंडेंट स्टेट्स हैं, अगर मल्टीपल स्टेट्स हैं जो कि सेम नेक्स्ट स्टेट और आउटपुट दे रही हैं तो उनको हम हटा सकते हैं। तो रिड्यूस ऑफ़ स्टेट्स हो गया। थर्ड अब पॉइंट आया कि जब ये जो फाइनल टेबल है, अब इसको हम कुछ बाइनरी वैल्यू असाइन कर देंगे। जैसे ए बी सी है तो ए को zero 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 one one zero इस तरह से कुछ हम बाइनरी वैल्यू असाइन कर देंगे। ठीक है? फोर्थ पॉइंट में ऑब्टेन ट्रांजिशन टेबल अब ये जो फोर्थ पॉइंट है, इसमें हम क्या करेंगे? ऑब्टेन ट्रांजिशन टेबल जो बाइनरी वैल्यू आ गई तो सेम state table जो है, उसको हम ट्रांजिशन टेबल में कन्वर्ट कर लेंगे, क्योंकि now we have some binary value of each states transition table बन गई। अब क्या होगा ट्रांजिशन टेबल से? हमें ज़ीरो वन, हमें ये पता चल गया कि ज़ीरो ज़ीरो मिला तो हमें ज़ीरो वन पे मूव करना था, क्योंकि इनपुट कंडीशन पे हमें यहाँ जाना है। ये पूरा state table में डिफाइन होता है। तो बाइनरी वैल्यू से स्टेट ट्रांजिशन टेबल बनी। ट्रांजिशन टेबल से आप क्या कर सकते हो? अब आपको क्या करना है? Select flip flop and final excitation table. अब आपने जो भी फ्लिप फ्लॉप में डिजिटल के सब्जेक्ट में पढ़ा है कि आप जब भी फ्लिप फ्लॉप बनाते थे तो उसकी एक एक्साइटेशन टेबल होती थी कि अगर फ्लिप फ्लॉप में मुझे ज़ीरो था, टी फ्लिप फ्लॉप है, अगर ज़ीरो था और मुझे आउटपुट नेक्स्ट स्टेट उसकी वन मिल गई तो टी का कॉम्बिनेशन क्या होगा? तो हम लिख देते थे ज़ीरो से वन मिला तो टी में चेंज, और अगर ज़ीरो से ज़ीरो या वन से वन रहा तो नो चेंज, मतलब वहाँ ज़ीरो हो जाएगा और ज़ीरो से वन मिला तो वन हो जाएगा, ज़ीरो से ज़ीरो मिला तो ज़ीरो हो जाएगा। मतलब एक्साइटेशन टेबल सिंपल ही है, वो मैं अभी बताऊँगा चारों की एक्साइटेशन टेबल की कैसे ये वर्क करती है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेट है एक्साइटेशन टेबल बनने के बाद आप क्या निकाल सकते हो इजीली उसकी फ्लिप फ्लॉप की इनपुट इक्वेशन, जो कि अपन को अभी वर्बल डिस्क्रिप्शन से निकालनी है। पहले तो अपन को दी रहती है इनपुट इक्वेशन या सर्किट डायग्राम, लेकिन यहाँ पे अपन वो किससे निकालेंगे? एक्साइटेशन टेबल के मिनटर्म का यूज़ करके फ्लिप फ्लॉप की इनपुट इक्वेशन निकालेंगे and then draw the logic circuitry. ठीक है, तब हम उसका लॉजिक सर्किट डिजाइन करेंगे। तो ये पूरी कंप्लीट स्टेप्स हैं, ये आपको याद होनी चाहिए। और इसमें जो मेजर क्वेश्चंस हैं आगे फ्यूचर में जो अपन को करना है, उसमें केवल ये वन से लेकर स्टेट डायग्राम state table तक ही करना रहते हैं। बाकी के जो नीचे के पाँच ऑप्शन है ये इनिशियली इसलिए बताए जा रहे हैं क्योंकि state table से लेकर डायग्राम तक आपको बनाना आना चाहिए। बाकी की चीजें के लिए एक बार वो आ गया तो फिर वो बार बार हर क्वेश्चन में आपको नहीं बताएँगे, वो केवल आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। और दूसरी चीज जो अपन ने एक ऑर्डर पता करा है कि कैसे कैसे ऑर्डर वाइज अपन जाते हैं, सर्किट डायग्राम हो या एक इनपुट इक्वेशन दी हो, तो वो ऑर्डर अगर याद हो तो ये सब जगह सेम अप्लाई होता है, ठीक है।
यहाँ तक क्लियर है सबको? अब अपना जो ये यूनिट में जो मेन कंसेप्ट क्या रहेगा, एक्साइटेशन टेबल किसी भी फ्लिप फ्लॉप की। तो आज हम क्या देखेंगे, एक्साइटेशन टेबल बनाने के लिए मैं चारों फ्लिप फ्लॉप की एक्साइटेशन टेबल यहाँ पे दिखा रहा हूँ आपको कि ये वाली एक्साइटेशन आप सब लोग बना चुके हो, लेकिन इसको एक बार रिकॉल कर लीजिए आप लोग, ठीक है। तो सपोज हमने एस आर फ्लिप फ्लॉप लिया, तो एस आर फ्लिप फ्लॉप में excitation table consist of present state, next state and S R input, required input. तो प्रेजेंट स्टेट सपोज जीरो है और नेक्स्ट स्टेट सपोज जीरो है, zero next state is one, present state one, next state zero, present state one, next state one. अब एक्साइटेशन में क्या, ये टेबल में क्या बताता है ये कि भाई जब पहले जीरो था और बाद में भी जीरो है, नेक्स्ट स्टेट भी जीरो है, तो एस आर इनपुट पे अपन को क्या देना पड़ेगा कि अपन को नेक्स्ट स्टेट पे जीरो ही रहे, ये चेक करना रहता है। तो एक्स एस आर का क्या होता है, जीरो don't care, मतलब अगर नेक्स्ट स्टेट जीरो रहती है इसका मतलब क्या है, या तो रीसेट हुआ होगा या तो आर वन होगा तो जीरो से जीरो पे गए, या फिर जीरो जीरो होगा, इनपुट कॉम्बिनेशन जीरो जीरो होगा तो नो चेंज होता है, या फिर रीसेट हाई हो जाए तो आ, आपको मिलता है नेक्स्ट स्टेट में जीरो। तो इसका मतलब क्या है, मैं यहाँ पे बता देता हूँ। एस आर में या तो जीरो और जीरो और एस आर में जीरो और वन, ठीक है। जब आपको जीरो और जीरो, मतलब एक तो ये हो गई नो चेंज कंडीशन, पहले जीरो था और बाद में भी जीरो है, या फिर आपका पहले कुछ भी रहा हो बाद में जीरो हो गया है, इसका मतलब क्या है, सर्किट रीसेट हो गया, ठीक है। तो ये दोनों कंडीशन कैसे कैलकुलेट होती हैं, when S is zero R is zero तो no change condition, when S is zero या are is one तो रीसेट कंडीशन हाई हो गई। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब होता है, हेलो, हाँ क्लास, यस, तो जो अपना एस आर आप समझ गए कि आर जीरो या वन कुछ भी रहेगा, एस जीरो होगा तो जीरो जीरो कंडीशन फुलफिल होगी। इसका मतलब एस जीरो रखना है और आर जीरो या वन हो सकता है तो उसको हम don't care ले सकते हैं, ठीक है। तो ये, ये टेबल तो आप लोगों ने बनाई होगी I think, excitation table सबको आती होगी मुझे लग रहा है,
Yes sir.
है ना। तो जब अपन जीरो वन है तो वन का मतलब सेट कंडीशन आ गई, तो set one reset zero, one zero है तो वन था और जीरो हो गया, मतलब रीसेट हो गया, रीसेट कंडीशन हो गई। तो रीसेट में आर वन एस जीरो, और जब वन से वन पे गए तो या तो जीरो जीरो कंडीशन हो फुलफिल होगी या सेट कंडीशन फुलफिल होगी, तो एस यहाँ पे don't care हो जाएगा, आर ऑलवेज जीरो रहेगा। तो इस तरह से हम बनाएँगे excitation table for S R flip flop. इसके बाद अपन यहाँ पे एक एग्जांपल लिया है अपन ने जे के फ्लिप फ्लॉप का। जे के फ्लिप फ्लॉप में भी सेम काम किया है अपन ने कि क्यू आपका जीरो है और क्यू टी जीरो है, मतलब zero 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 plus zero one one zero one one, ये चारों ऑप्शन लिए। अब जेके में क्या करते हैं, जीरो से जीरो गए तो सेम वही एस आर का अपडेटेड फॉर्म है ये, तो जीरो don't care. Zero से वन में गए तो वन don't care. अब यहाँ पे क्या होता है, ये don't care term क्यों बढ़ जाती हैं, वो इसलिए बढ़ जाती हैं क्योंकि यहाँ पे इनडिटर्मिनेट स्टेट नहीं होती। अगर यहाँ पे कोई इनपुट जीरो था और वो वन हो गया तो या तो वो सेट कंडीशन फुलफिल होगी या फिर वन वन इनपुट हो सकता है, क्योंकि वन वन पे जो प्रीवियस स्टेट है उसका कॉम्प्लीमेंट मिलता है। तो इसलिए हम यहाँ पे जैसे जीरो था और वन हो गया तो या तो सेट हो गया, जे या तो वन होगा और के आपका जीरो होगा, या फिर जे वन होगा और के भी वन होगा, ठीक है। जैसे कि आपका यहाँ पे दो इनपुट ले लेते हैं, तो एक जे जीरो होगा और के जीरो से वन हुआ ना, तो जे वन होगा और के आपका जीरो होगा, तो ये सेट कंडीशन हो गई, या फिर जे वन होगा और के भी वन होगा, तो वन वन पे, इसका मतलब के जो है वो जीरो और वन है, तो इसको अपन ले सकते हैं don't care, और दोनों कंडीशन में जे आपका वन है। इसका मतलब जब आपका जीरो से वन मिल रहा है तो one don't care is the final state, ठीक है ना। सिमिलरली वन से जीरो गए तो don't care one, one से वन पे गए तो don't care zero, तो ये जेके की एक्साइटेशन टेबल है, है ना। इसके बाद आप टी फ्लिप फ्लॉप पे गए, टी फ्लिप फ्लॉप को अपन टॉगल फ्लिप फ्लॉप भी बोलते हैं, और ये टॉगल क्या करता है, चेंज ज़ीरो से वन या वन से ज़ीरो मतलब चेंज अगर दिखा रहा है मतलब जब टी ऑन है तो चेंज होगी वैल्यू, जो भी वैल्यू होगी वो रिवर्स हो जाएगी, कॉम्प्लीमेंट हो जाएगी। और जब टी ज़ीरो होगा तो नो चेंज, ठीक है। तो यहाँ पे देख लो आप ज़ीरो ज़ीरो पे नो चेंज तो टी ज़ीरो है, वन वन पे चेंज तो टी ज़ीरो है, ज़ीरो से वन पे गए तो टी वन है और वन से ज़ीरो पे गए तो टी वन है। तो चेंज जहाँ पे आया वहाँ पे वन, नो चेंज आया वहाँ पे ज़ीरो। फाइनली डी की state table अपन देख लेते हैं। डी की state table में क्या है, zero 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 one one zero one one. तो डी मतलब डिले फ्लिप फ्लॉप, यहाँ पे ये एज अ बफर यूज होता है कई जगह। तो इसका इसमें तो सबसे सिंपल है कि जो भी आपका नेक्स्ट स्टेट है वही आपका डी इनपुट होगा। जो डी में मतलब जो भी इनपुट जाएगा वही आपका नेक्स्ट स्टेट होगा। तो this is the excitation table for D flip flop. तो आज आपको क्या क्या करना है, आज आपके पास दो काम हैं।